नमस्कार, जनता के लिए जनता की आवाज़, Janta samachar में आपका स्वागत है। आइए चलते हैं खबर की ओर।
Jabalpur में भाजपा नेता कर रहा था राशन की कालाबाजारी। वह बिल्हा में राशन दुकान संचालित करता है। राशन दुकान का खाद्यान्न भेड़ाघाट चौराहे के पास स्थित शराब दुकान के पीछे एक मकान में छुपाया था। क्राइम ब्रांच टीम ने भेड़ाघाट पुलिस के साथ दबिश देकर 25 क्विंटल गेहूं, 15 क्विंटल चावल और खाली बोरियां जब्त की। सूचना पर पहुंची खाद्य विभाग की टीम अब आगे की कार्रवाई करेगी। गरीबों को केंद्र व राज्य सरकार की योजना के तहत हर महीने फ्री में राशन दिया जाता है, पर जिले में कई राशन दुकान संचालक गरीबों के निवाले पर डाका डालने में जुटे हुए हैं। वे गरीबों के हिस्से का राशन फर्जीवाड़ा कर खुले मार्केट में बेचकर अपनी जेब भरने में जुटे हैं। भेड़ाघाट टीआई शफीक खान के मुताबिक क्राइम ब्रांच टीम को इसकी सूचना मिली थी कि भेड़ाघाट चौराहे पर दुर्गा कॉलोनी देशी शराब दुकान के पीछे लखन पटेल के मकान में सार्वजनिक वितरण प्रणाली का गेहूं और चावल भारी मात्रा में रखा हुआ है, कहीं बेचने की तैयारी है। लखन के घर से अजय मिश्रा का प्लाट भी लगा है। खाद्य आपूर्ति नियंत्रक नजरत बानो बकई के मुताबिक बिल्हा स्थित शासकीय राशन की दुकान वेंडर अजय मिश्रा संचालित करता है। अजय मिश्रा के बारे में बताया गया है कि वह भेड़ाघाट से बीजेपी का मंडल उपाध्यक्ष है। वह लंबे समय से गरीबों को राशन इसी तरह स्टोर कर खुले मार्केट में बेच देता है। खाद्य विभाग स्टॉक आदि की जांच में जुटी हुई है।
पहुंचाते रहे खबरें हम आपको, इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की बटन को दबाना ना भूलें।
आप देख रहे हैं जनता के लिए जनता की आवाज़, Janta samachar. अन्य खबरों के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें।